हे गाइस गुड मॉर्निंग जय Jagannath welcome back to my channel. तो आज ट्यूसडे है और देखो, गोलू को सुबह सुबह मैंने बादाम और केला एक दे दिया है खाने के लिए। तब तक मैं ब्रेकफास्ट बना लूँगी। आज ब्रेकफास्ट में बना था अंडा का भुर्जी बनाया था और सूजी का चीला बनाया था मैंने। तो आज सूजी के चीले में कोई वेजिटेबल्स नहीं डाला था तो गोलू ऐसे देख रही थी कि कुछ भी नहीं डाला इसमें गाजर। गाजर एक्चुअली है नहीं तो मैंने उसके ऊपर से क्या किया ना, थोड़ा सा चीला के ऊपर थोड़ा सा सॉस लगा के कैप्सिकम और प्याज वो थोड़ा सा मैगी मसाला में सोटे करके उसके ऊपर लगा दिया, बोला ये पिज़्ज़ा है, खा लो। तो उसने पूरा तो नहीं खाया, आधा खाया।
सुबह से आज सिर बहुत दर्द हो रहा है और गोलू चली गई है स्कूल, देखो कितना पसीना आ रहा है, क्या हो गया पता नहीं, नहाऊंगी अभी जाके मैं। तो गोलू चली गई है स्कूल और सुबह आज क्या हो गया बताती हूँ। गोलू जैसे ही चप्पल पहनने लगी ना स्कूल का, तो उसका जो क्या ऐसे घुसाने वाला होता है ना, जो मतलब पिन होता है हॉल में, वो पिन जो घुसाते हैं, तो वो पिन जो जहाँ पे लगा था एक साइड में, वो वहाँ से टूट गया, उसका नोट टूट गया एकदम। तो अभी निकलने वाला है, नोट टूट गया, तो फिर अभी चप्पल का क्या करें। फिर लगाने का ट्राई किया, प्लास से के प्लास से ज़ोर से दबा दें तो हो जाए शायद ऐसा, तो बट हुआ नहीं। फिर सुबह उठ के <laughs> वही मतलब टूट गया वो, फिर कुछ मतलब कुछ इतना दिमाग में आया नहीं, सुई धागा लिया, फिर वो जो बेल्ट बेल्ट जहाँ पे लगाते हैं ना, जो उसका क्या बोलते हैं, मेटल का लोहे का होता है जो, उसको रख के उसको जूते के साथ सीधा स्टिच कर दिया। तो स्टिच कर दिया, फिर हो रह गया वो, पहना दिया उसको, पहना के भेज दिया है स्कूल। तो आएगी जब तो कल देखेंगे कहीं पे जूता का दुकान होगा तो वहाँ पे लेके लगा देंगे। उसका नोट ही मतलब स्क्रू जो लगा होता है ना वो टूट गया, तो वो लेके लगा के आएंगे। बट इमरजेंसी था अभी, अभी फटाक से हो गया, अभी दस पंद्रह मिनट में निकलना है स्कूल, तब और क्या करते हैं, वो स्टिच कर दिया आज बैठ के, जूता भी स्टिच कर लिया। तो चलो अभी मैं जाती हूँ, नहाती हूँ, क्योंकि मेरा सिर बहुत दर्द हो रहा है आज, पता नहीं क्यों। धूप तो आज बहुत हो गई है, बीच में इतना मतलब सर मतलब बारिश हुआ ना, धूप ही नहीं निकला, लगा कि मतलब सर्दी आ रही है। बाकी जगहों पे सर्दी आ गई है, लेकिन यहाँ पे इतना गर्मी है ना, इतना गर्मी है, अब बिना एसी चलाए नहीं सो सकते, इतना गर्मी है गुवाहाटी में। तो चलो मैं नहा के आती हूँ, बाल धोऊंगी, उसके बाद फिर आपसे मिलती हूँ। चलो नहा के आती हूँ पहले।
पंकज गए थे गोलू को छोड़ने के लिए, आते टाइम पे fish लेके आए थे। तो आज चलो आपको एक fish की मज़ेदार रेसिपी बता दूं। पहले मैंने ये वाला रेसिपी ना इसको दो तरीके से बनाते हैं, एक तो खाली सरसों का पेस्ट दे के बनाते हैं, एक मसाले के साथ सरसों ऐड करके बनाते हैं। तो मैं आपको आज मसाले में सरसों और ड्राई मैंगो डाल के कैसे बनाते हैं, वो वाला रेसिपी शेयर करूँगी। तो ड्राई मैंगो भी आप यूज़ कर सकते हैं, कच्चा मैंगो जिस टाइम पे मिलता है उस टाइम पे कच्चा मैंगो भी आप डाल सकते हैं। वो मैंगो हम लोग सिर्फ खटास के लिए और थोड़ा सा मतलब मैंगो का थोड़ा हल्का हल्का स्मेल, बिल्कुल ऐसे पता ना चले उस टाइप का स्मेल के लिए वो ऐड करते हैं। बिल्कुल सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है मैंगो की, है ना। तो कच्चा मैंगो के टाइम पे कच्चा मैंगो ऐड करते हैं और जब कच्चा मैंगो नहीं होता है तो ड्राई मैंगो यूज़ करते हैं। एक्चुअली ये ड्राई मैंगो में ज़्यादा अच्छा लगता है, ड्राई मैंगो डाल के ही ये रेसिपी बनता है। बट जिस टाइम पे फ्रेश मैंगो होता है ना तो फ्रेश मैंगो ही लोग यूज़ करते हैं, ड्राई मैंगो क्यों यूज़ करें। तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना है, पहले तो सारे fish को हमको फ्राई करके निकाल लेने हैं। अच्छे से नमक हल्दी लगाओ, फिर इसको फ्राई करो, ऑयल में फ्राई करके निकाल लो। उसके बाद हम लोग प्याज एक डालेंगे, ये एक किलो का fish है तो उसी के हिसाब से मैं मसाले डाल रही हूँ। आप जितना fish यूज़ करेंगे उसके अकॉर्डिंग आप मसाला यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें ऑयल में मैंने तड़का मारा पंच फोड़न और मिर्ची का। पंच फोड़न और मिर्ची का तड़का मारना ही है इस सब्जी में, वरना ये अच्छा नहीं लगता। और ये देखो यहाँ पे गार्लिक मैंने अदरक और गार्लिक निकाल के रखा हुआ है, उसका पेस्ट बनेगा और उधर सरसों का पेस्ट मैंने बना दिया है ऑलरेडी। तो अनियन जैसे ही अच्छे से भून गया, उसके बाद मैंने इसमें जो जिंजर गार्लिक का पेस्ट बनाया था ना, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया। इसमें धनिया पाउडर मत डालना, जीरा पाउडर आप डाल सकते हो, मैंने भी थोड़ा सा डाला है। नमक, हल्दी, मिर्ची सब डाल दिया है। उसके बाद मसाला अच्छे से भुन गया है अभी। उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे सरसों का पेस्ट। सरसों का पेस्ट मैंने चार चम्मच लिया था सरसों, उसका पेस्ट बनाया था। अभी वो प्लेट में जितना लगा है उसमें भी मैं पानी डाल के उसको ऐड कर दूंगी यहाँ पे। तो सरसों डालने के बाद ना इसको एक से डेढ़ मिनट पकाइए आप, उससे ज़्यादा मत पकाइए। सरसों आप जितना पकाएंगे वो कड़वा हो जाएगा। तो अभी इसीलिए मैंने गैस मीडियम हीट पे कर दिया है और अभी इसको एक से डेढ़ मिनट हम लोग पकाएंगे। उसके बाद इसमें ये देखो ड्राई मैंगो लिया है मैंने, तीन पीस लिया है, मतलब एक मैंगो पूरा और एक मैंगो का आधा। इतना मैंने पानी में भिगो के रख दिया है ताकि वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद हम लोग ऐड करेंगे। तो देखो यहाँ पे मसाला हो गया है रेडी। अभी मैं जो प्लेट में था ना इसको भी धो के इसका पानी डाल देती हूँ यहाँ पे। तो इसी मसाले में अभी हम लोग जो ड्राई मैंगो अपना भिगो के रखा था ना वो हम लोग इसमें ऐड कर देंगे। और अगर आपको आलू डालना है fish curry में तो आप आलू भी बॉईल कर लीजिए। मैंने भी प्रेशर कुकर में बिठा दिया था साइड में आलू बॉईल होने के लिए। तो ये देखो मैंगो मैंने डाल दिया है पानी के साथ ही, जो पानी में भिगोया था। मैंगो डालने से ना खटास खटास थोड़ा सा लगेगा तो बहुत मस्त लगता है ये वाला। तो उसके बाद इसको थोड़ा सा हम लोग कुक करेंगे। फिर अभी आलू देखो आ गया है, आलू इसमें हम लोग मिक्स कर देंगे। पानी जैसे ही थोड़ा सा कम हो जाएगा उसके बाद हम इसमें आपको जितना भी झोल चाहिए, जितना भी झोल चाहिए आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए।
पानी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कीजिएगा क्योंकि fish जो होता है ना, fish डालने के बाद पाँच मिनट आप जैसे ही पकाएँगे ना, fish सारा पानी खींच लेता है। तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा करके ऐड कीजिए। ये देखो पानी ऐड हो गया है हमारा, आलू पानी इसमें सब है। अभी इसमें मैं सारा fish अपना ऐड कर दूँगी। इसमें से दो तीन पीस मैंने निकाल लिए हैं क्योंकि गोलू को फ्राइड भी खाना पसंद है, तो फ्राई fish थोड़ा सा निकाल दिया था और बाकी का सारा fish मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अभी देखो ये बनने के बाद कुछ ऐसे बना है। इसमें से मैंने पंकज ने पंकज को टिफ़िन में टिफ़िन में भी मैंने दे दिया है। तो झोल देखो हमको ज़्यादा नहीं चाहिए था, इसीलिए झोल मैंने थोड़ा कम रखा है। आप चाहें तो रख सकते हैं जितना आपको मर्जी, बहुत अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है इसका झोल। बट पंकज और गोलू इतना झोल नहीं खाते हैं, इसीलिए मैं ज़्यादा झोल अपना कोई भी सब्जी बनाती नहीं हूँ, जितना मुझे चाहिए उतना ही बनाती हूँ।